विध्यान धैरव तंत्र का जगत बौधिक नहीं है, दार्शनिक नहीं है, और सिध्धान्त इसके लिए अर्थ भी नहीं रखता, यह उपाय की विधी की चिंता करता है. तंत्र शब्द का अर्थ ही है, विधी, उपाय, मार्ग. तंत्र का अर्थ विधी है, इसलिए यह एक विध्यान ध्रंथ है. विध्यान क्यों की नहीं, कैसे की फिक्र करता है, दर्शन और विध्यान में यही बुनियादी भेध है. दर्शन पूछता है यह अस्तित्व क्यों है और विज्ञान पूछता है यह अस्तित्व कैसे है इसलिए तंत्र विज्ञान है दर्शन नहीं दर्शन को समझना आसान है क्योंकि उसके लिए सिर्फ मस्तिष्क की जरूरत पड़ती है लेकिन तंत्र को समझने के लिए तुम्हारे बदलने की जरूरत होगी, बदलाहट की नहीं, आमूल बदलाहट की जरूरत होगी जब तक आप बिलकुल भिन्न नहीं हो जाते हो, तब तक तंत्र को नहीं समझा जा सकता क्योंकि तंत्र कोई बौधिक प्रस्तावना नहीं है, वह एक अनुभव है विज्ञान भैरव तंत्र देवी के प्रशनों से शुरू होता है देवी ऐसे प्रशन पूछती हैं, जो दार्शनिक मालूम होते हैं लेकिन शिव उत्तर उसी धंग से नहीं देते देवी पूछती हैं, प्रभू आपका सत्य क्या है शिव इस प्रशन का उत्तर न देकर उसके बदले में एक विधी देते हैं अगर देवी इस विधी से गुजर जाएं, तो वे उत्तर पा जाएंगी इसलिए उत्तर परोक्ष है, प्रत्यक्ष नहीं शिव नहीं बताते कि मैं कौन हूँ, वे एक विधी भर बताते हैं वे कहते हैं कि यह करो और तुम जान जाओगे कि शिव कौन है तंत्र के लिए करना ही जानना है, तुम एक प्रशन पूछते हो और दर्शन एक उत्तर दे देता है उससे तुम चाहे संतुष्ट होते हो या नहीं होते हो यदि संतुष्ट हुए तो उस दर्शन के अनुयाई हो जाते हो लेकिन तुम वही के वही रहते हो और यदि संतुष्ट नहीं हुए, तो दूसरे दर्शन की खोज में निकल चलते हो, जिनसे संतुष्टी मिल सके, लेकिन तुम वही के वही रहते हो, अचुते, अप्रिवर्तित इसलिए तंत्र समाधान नहीं देता, समाधान को उपलब्ध होने की विधी देता है अगर तुम अंधे आदमी को प्रकाश के बारे में कुछ कहोगे, तो वह कहना बौध्धिक होगा, और अगर अंधा स्वयन देखने में सक्षम हो जाता है, तो वह अस्तित्वगत बात होगी, इस अर्थ में तंत्र अस्तित्वगत है भैर्वी स्वयन भगवान शिव की शक्ती है, जो स्वयन शिव से अभिन होते हुए भी, वह शिव के वास्तविक स्वरूप से अन्भिग्य है वह भगवान शिव के वास्तविक स्वरूप को जानने के लिए आठ प्रश्न करती हैं कि इन सब में आपका वास्तविक स्वरूप क्या है हमें यह बताएं भगवान शिव ने माता पार्वती के सभी आठ प्रश्णों को नकारते हुए उनसे अपने वास्तविक स्वरूप का बर्णन करते हैं देवी भैर्वी उन उपायों को जानना चाहती हैं जिससे वह शिव अवस्था में प्रवेश करके उनसे एक हो जाएं वह शिव से अभिन्न होते हुए भी अपने परास्वरूप को ना जान पाने के कारण अपने को उनसे भिन्न अनुभव करती हैं वह अपने अप्रा प्रकृती से स्रिष्टी की रचना तो करती हैं, परन्तु अपनी ही अप्रा प्रकृती से अंभिग्य हैं, जो शिव से धिन्द नहीं हैं। उनिक भी कह सकते हो, क्योंकि उनमें कुछ भी जोड़ा नहीं जा सकता, वे पूर्ण हैं 112 विधिया। उनमें सभी संभावनाओं का समावेश है, मन को शुद्ध करने के, मन के अतिक्रमन के सभी उपाय उनमें समाय हुए हैं। विध्यान भैरव तंतर पांच हजार वर्ष पुराना है, उसमें कुछ भी नहीं जोड़ा जा सकता, कुछ जोड़ने की गुंजाइश ही नहीं है। यह सर्वांगीन है, संपूर्ण है, अंतिन है, यह सबसे प्राचीन है, और साथ ही सबसे आधुनिक, सबसे नवीन है। ध्यान की इन 112 विधियों से, मन के रुपांतरण का पूरा विध्यान निर्मित हुआ है। यह विधिया किसी धर्म की नहीं है, वे ठीक वैसे ही हिंदू नहीं है, जैसे सापेक्षितवात का सिध्धान्त आइंस्टीन के द्वारा प्रतिपादित होने के कारण यहूदी नहीं हो जाता। रेडियो और टेलिविजन इसाई नहीं है, कोई नहीं कहता कि बिजली इसाई है, क्योंकि इसाई मस्तिष्क ने उसका आविशकार किया है। विज्ञान किसी वर्ण या धर्म का नहीं है, और तंत्र विज्ञान है, तंत्र धर्म नहीं है, इसलिए किसी विश्वास की जरूरत नहीं है, प्रयोग करने का महासाहस परियाप्थ है, तंत्र बहुत माना जाना नहीं है, यदि माना जाना है भी तो बहुत गलत समझा गया ह उसके कारण है जो विज्ञान जितना ही उचा और शुद्ध होगा उतना ही कम जनसाधारण उसे समझ सकेगा हमने सापेक्षतावाद के सिध्धान्त का नाम सुना है कहा जाता था कि आइंस्टीन के जीतेजी केवल बारह व्यक्ति उसे समझते थे यही कारण है कि जनसाधारण तंत्र को नहीं समझा और यह सदा होता है कि जब तुम किसी चीज़ को नहीं समझते हो तो उसे गलत जरूर समझते हो क्योंकि तुम्हें लगता है कि तुम समझते जरूर हो दूसरी बात की जब तुम किसी चीज को नहीं समझते हो, तुम उसे गाली देने लगते हो, यह इसलिए की यह तुम्हें अपमानजनत लगता है तुम सोचते हो, मैं और नहीं समझा, यह असंभव है तीसरी बात की तंत्र द्वैत के पार जाता है, इसलिए उसका द्रिष्टिकोन अतिनैतिक है कृपा कर इन शब्दों को समझें, नैतिक, अनैतिक, अतिनैतिक नैतिक क्या है? हम समझते हैं, अनैतिक क्या है? वह भी हम समझते हैं लेकिन जब कोई चीज अतिनैतिक हो जाती है नैतिक अनैतिक दोनों के पार चली जाती है तब उसे समझना कठिन हो जाता है इसमें तंत्र अतिनैतिक है इसको ऐसे समझो औश्धी अती नैतिक है वह न नैतिक है न अनैतिक चोर को दवा दो तो उसे लाब पहुचाएगी संत को दो तो उसे भी लाब पहुचाएगी दवा कभी चोर और संत में भेद नहीं करेगी दवा वैग्यानिक है, तुम्हारा चोर या संत होना उसके लिए अप्रासंगिक है तंत्र कहता है, तुम आदमी को बदलाहट की प्रामानिक विधी के बिना नहीं बदल सकते, मात्र उकदेश से कुछ नहीं बदलता आज पूरी जमीन पर यही हो रहा है, इतने उकदेश, इतनी नैतिक शिक्षा, इतने पुरोहित, इतने प्रचारक, प्रित्वी उनसे पटी है, और फिर भी सब कुछ इतना अनैतिक है, इतना कुरूप है ऐसा क्यों हो रहा है, तंत्र तुम्हारी तथाक्थित नैतिक्ता की, तुम्हारे सामाजिक रस्म रिवाज की चिंता नहीं करता इसका यह अर्थ नहीं है, कि तंत्र तुम्हें अनैतिक होने को कहता है ऐसा नहीं है क्योंकि तंत्र जब तुम्हारी नैतिक्ता की ही इतनी कम फिक्र करता है तो वह तुम्हें अनैतिक होने को नहीं कह सकता टंत्र तो व्यग्यानिक विधी बताता है कि चित्त को कैसे बदला जाए और एक बार चित्त दूसरा हुआ कि तुम्हारा चरित्र दूसरा हो जाएगा एक बार तुम्हारे ढाचे का आधार बदला कि पूरी इमारत दूसरी हो जाएगी भगवान शिवद्वारा कथित 112 विधिया इस प्रकार है प्रथम विधी है दो श्वासों के मध्य ध्यान केंद्रित करे श्वासों की अंदर जाती और बाहर आती प्रकिया को सजगरूट से देखे प्रथम श्लोक में कहा गया है कि श्वास प्रश्वास की यहक्रिया इस परादेवी का ही इस बंधन है यहक्रिया हरिदय से आरंभ होकर उपर द्वादशांत तक अर्थात नासिका से बाहर निकाल कर बारा अंगुल दूर तक जाती है तो इसे प्रान कहा जाता है सधारन भाशा में कहे तो जब आप श्वास लेते हैं तो यह श्वास हरिदय से शुरू होकर नाक से बाहर निकल कर कुछ अंगुल तक जाती है इसे प्रान कहा जाता है फिर जो श्वास नासिका से होते हुए फिरदै तक पहुचती है उसे जीव या फिर अपान वायू के नाम से जाना जाता है यह परादेवी निरंतर इसका स्पंदन करती रहती है, यह परादेवी विसर्ग स्वभाव वाली है, यही आंतर वबाह्य भावों की स्रिष्टी करती है शरीर में अथवा स्रिष्टी में जो भी स्पंदन है, हल्चल है, वह सभी इसी शक्ती के कारण है जहां कोई भी स्पंदन नहीं है, कोई भी हल्चल नहीं है, ऐसी शांत अवस्थाही चैतन्य स्वरूप शिव का स्थान है जब प्राण वायू बाहर निकलता है और अपान का आरंध नहीं होता है, तो इन दोनों के बीच में थोड़ा सा अंतराल रहता है, यही शिव का स्थान है, जहां कोई गतिविधी नहीं होती है इस पर ध्यान को केंडरित करने पर यह अवकाश लंबा हो जाता है, और इसी में उस चैतन्य स्वरूप शिव की अनुभूती होती है इस प्रकार जब हरिदय में अपान वायू का अंत होकर प्राण वायू का उदे होने के मध्य जो अवकास है, उसका ध्यान करने से योगी की भैरव स्वरूप शिव की अभिव्यक्ति हो जाती है प्राण की इस बाह्यगती को रेचक कहा जाता है फिर इस से आकाश में अपान का उदे होता है, तथा नासिक मार्ग से चलकर यह हरिदय स्थित कमल कोश में विलीन हो जाता है अपान की इस स्वाभाविक अंतर गती को कूरक कहा जाता है जब द्वादशान्त में तथा अपान वायु हरिदय में क्षन भर के लिए रुक जाती है, उसे योग शास्त्रों में कुम्भक कहा जाता है यह कुम्भक अवस्था दो तरह की होती है वह कुम्भक तथा आंतर को जब यह श्वास चलते चलते मध्य में ही किसी कारण से रुक जाती है तो उसे मध्य कुम्भक कहते है इन सभी रेचक कुम्भक तथा पूरक अवस्थाओं का निरंतर ध्यान पूर्वक निरिक्षन करते रहने से योगी जीवन म्रक्यू से मुक्थ हो जाता है आए इसे और विस्तार से समझते है जब तुम्हारी श्वास भीतर आये तो उसका निरिक्षन करो उसके फिर बाहर या उपर के लिए मुड़ने के पहले एक क्षन के लिए या क्षन के हजारवे भाग के लिए श्वास बंध हो जाती है श्वास भीतर आती है और वहाँ एक बिंदु है जहाँ वह ठहर जाती है फिर श्वास बाहर जाती है तो फिर वहाँ भी एक क्षण के लिए या क्षणाश के लिए ठहर जाती है और फिर वह भीतर के लिए लोटती है श्वास के भीतर या बाहर के लिए मुर्ने के पहले एक क्षण है जब तुम श्वास नहीं लेते हो उसी क्षण में घटना घटनी संभव है क्योंकि जब तुम श्वास नहीं लेते हो तो तुम संसार में नहीं होते हो समझ लो कि जब तुम श्वास नहीं लेते हो तब तुम मृत हो तुम तो हो लेकिन मृत लेकिन यह क्षण इतना छोटा है कि तुम उसे कभी देख नहीं पाते तंत्र के लिए प्रत्येक बहिरगामी श्वास मृत्यु है और प्रत्येक नई श्वास पुनर्जन्म है भीतर आने वाली श्वास मृत्यु है अंदर आने वाली जीवन का इसले प्रत्येक श्वास के साथ तुम मरते हो और फिर जन्म लेते हो इन दोनों के बीज का अंतराल बहुत खशनिक है लेकिन पैनी द्रिष्टी, शुद्ध निरिक्षन और अवधान से उसे अनुभव किया जा सकता है और यदि तुम उस अंतराल को अनुभव कर सको, तो शिव कहते हैं कि श्रेयस उपलब्ध है, तब और किसी चीज की जरुरत नहीं है, तब तुम आप्त काम हो गए, तुमने जान लिया, घटना घट गई प्रयोग करो और तुम उस बिंदु को पालोगे, उसे अवश्य पा सकते हो, वह है तुम्हे या तुम्हारी संग्रचना में कुछ जोड़ना नहीं है, वह है ही सब कुछ है, सिर्फ बोध नहीं है इसका प्रयोग करने के लिए, पाल्थी मार कर शांत अवस्था में बैठ जाए पहले भीतर आने वाली श्वास के प्रती होश पूर्ण बनो, उसे देखो, सब कुछ भूल जाओ, और आने वाली श्वास को, उसके यात्रापत को देखो जब श्वास नास्पुटो को सपर्श करें, तो उसको महसूस करो, श्वास को गती करने दो, और पूरी सजगता से उसके साथ यात्रा करो श्वास के साथ ठीक कदम से कदम मिलाकर नीचे उत्रो, न आगे जाओ और न पीछे पड़ो, उसका साथ न छूटे, बिल्कुल साथ साथ चलो स्मरन रहे, न आगे जाना है, और न छाया की तरह पीछे चलना है, समानतर चलो, युपत श्वास और सजगता को एक हो जाने दो, श्वास नीचे जाती है, तो तुम भी नीचे जाओ, और तभी उस बिंदु को पासकते हो, जो दो श्वासों के बीच में है यह आसान नहीं है, श्वास के साथ अंदर जाओ, श्वास के साथ बाहर जाओ अगर तुम श्वास के प्रती सजगता का बोध का अभियास करते गए तो एक दिन अंजाने ही तुम अंतराल को पा जाओगे क्योंकि जैसे जैसे तुम्हारा बोध तीवर, गहरा और सखन होगा जैसे जैसे तुम्हारा बोध सपष्ट आकार लेगा जब सारा संसार भूल जाएगा बस श्वास का आना जाना ही एक मात्र बोध रह जाएगा तब अचानक तुम उस अंतराल को अनुभव करोगे जिसमें श्वास नहीं है अधना के बात करते हैं तो सीधे सीधे स्पष्टी करण हमारा जो विज्ञान भहरोत अंत्र है श्व और पारुती की बीच के जो संबाद है वहाँ पर जाना पड़ेगा और विज्ञान भहरोत तंत्र में साब साब सपष्ट श्व ने गुरु रूप को धरान करते हुए अपनी पत्नी को अपनी प्रेसी को बताया है कि जो तंत्र मारग है वो गुप्त से गुप्त है इतना गुप्त है कि उन्होंने कहा है कि हेप आरुती इस तंत्र विद्या को इस सादनाओ को इस ग्यान को जो हम बता रहा हूं इसको अपनी योनी के समान समाल के रखना इस प्रकार से उन्होंने उसको बताया हुआ है कि इतना गुपत रखना कि जैसे अपने अंग हैं उनको छुपा कर रखो किसी को बताने कि अवशक्ता नहीं है तंत्र का सीधे सीधे अर्थ ये है कि उसको बताये नहीं जाना चाहिए इसलिए गुरू की जो भाणी होती है वो बड़ी रहस में होती है बड़ी टेक्निकल होती है वो सीधे साबस पष्ट बात करता ही नहीं है क्योंकि तंत्र का जो सिस्टम है वो सीधे सीधे मुक्ती मार्ग के और ले जा रहा और बहुत ही रहस्य समय मार्ग है लेकिन बड़ा दुशकर भी है क्योंकि तंत्र में हम बाहर से चोट मारते हैं मंत्रों का प्रयोग कर रहे होते हैं अलग-अलग चारण होते हैं अलग-लग बीज मंत्र होते हैं एक आक्षरी से लेके शड़क्षरी मंत्र भी होते हैं छत्य सक्षरी मंत्र हैं तो उन मंत्रों का अलग-लग युगदान है साधक की उर्जा को उपर बढ़ाने के लिए साधक की उर्जा का अर्थ है जो कुंड्रिनी उसकी है विराजबान उस कुंड्रिनी में अलग-लग चक्र हैं साथ चक्र उन सातों चक्रों के अलग-लग रहस्य विज्ञान है और हर चक्र पे अलग-लग देवी देवता, अलग-लग शक्तियों का स्थान है और हर मंतर की अलग लग चोट जब पड़ती है उस केंदर पर वाइबरेशन होती है यानि कि हर सेंटर की एक अपनी गती है हर केंदर की अपनी एक वाइबरेशन है तरंग धहर है तो बहां तक जहां पर आप छू नहीं सकते हैं जहां पे आप देख नहीं सकते हैं, तो वहां पे कैसे पहुचेंगे, तो वहां पे पहुचाने के लिए जो हमारे वैग्यानिक हैं, यानि जो रिशिमुनी लोग हैं, उन्होंने इन पे बहुत रिसर्च किरी, और है तो सारा भगवान, भहरव का ही सारा, तो उन्हीं से ही अरजित जो ग्यान है, सभी रिशिमुनी का, वो हमारे शास्त्रों में बढ़नत हैं, और उसको जब हम कठोर रूप में लेते हैं, तो तंतर आ जाता है, यानि कि बाहर से आगात करके, आप मुझ से जब बोलते हैं, तो उसका एक अलग एफेक्ट होता है, अ और वो आपको उट पटांग कुछ भी बोल सकता है, मार भी सकता है, वहीं अगर आप किसी प्रेम से बात करते हैं, उसके एक अलग तरंग धहर यह है, उसके अंदर वो वाइबरेशन पैदा कर देती है, और उसके हिर्दे से वो प्रेम फूटने लगता है, इसका अरतिया ह कि हमारे द्वारा बोला गया कहीं न कहीं छूता है, और हमारे सामने जो द्रच है, उसके सामने वो प्रकट होता है, उसी प्रकार से हमारे जो अलग अलग केंदर हैं, उन अलग अलग केंदरों में अलग अलग फ्रिक्वेंसी है, और उन मंतरों की ऐसी डिजाइनिंग करी ही है कि वो बेना किसी मेडिया के बेना किसी मशीन के उन्हों ने जान लिया कि जो हमारा वो सेंटर है वो किस ध्वनी पे एक्षटिय नीش ल estrut 서ल की महनत है तो उस केंडर पर हम उस इससपेसिफिक मंत्र को चूट मारते हैं बोड़ते हुई तो जब बोलते हैं कि defense संख्या निश्यत जो उन्होंने गड़ना करी हुई है कि इतनी संख्या इतने दिन में और प्रते दिन इतना और किस माला पे और बाकी जो चीजें हैं घंटा डमरू इन सब चीजों का प्रयोग करते हुए जो आप उनको प्रोसेस में लाते हैं तो एक शुरुआत में हो सकता है कुछ दिन नहीं होता है लेकिन धीरे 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 जीरे अन मंत्रों की वाइब्रेशन में तीवर हो जाती है जब जबना की होती है तो वहाँ पर कैसे पहुँचेंगे तो वहाँ पर पहुँचाने के लिए जो हमारे वैज्ञानिक है यानि जो रिशिमुनी लोग है उन्होंने इन पे बहुत रिसर्च करी और है तो सारा भगवान भैरो कही सारा तो उन्ही से ही अरजित जो ग्यान है सभी रिशिमुनी का वो हमारे शास्त्रों में बढ़नत है और उसको जब हम कटोर रूप में लेते हैं तो तंत्रा आ जाता है यानि कि बाहर से आगहात करके आप मुझ से जब बोलते हैं तो उसका एक अलग एफेक्ट होता है अगर आप किसी से गलत बोलेंगे तो उसके भीतर जो तरंगे उटती है वो उसके भीतर क्रोध का भाव पैदा कर देती है और वो आपको उट पटांकुझ में बोल सकता है मार भी सकता है वहीं अगर आप किसी से प्रेम से बात करते हैं एक अलग तरंग धहर जह है, उसके अंदर वो वाइबरेशन पैदा कर देती है, और उसके हिर्दे से वो प्रेम फूटने लगता है, इसका अर्थी है कि हमारे द्वारा बोला गया कहीं न कहीं छूता है, और हमारे सामने जो द्रच है, उसके सामने वो प्रकट होता है, उसी कि वो बिना किसी मीडिया के, बिना किसी मशीन के उन्होंने जान लिया, कि जो हमारा वो सेंटर है, वो किस ध्वानी पे एक्टिव होना शुरू हो जाता है, कितने करोणों साल की महनत है, तो उस केंदर पे, जब हम उस स्पेसिफिक मंतर को चोट मारते हैं, बोलते हुए, तो जब बोलते हैं, दो-चार बार बुरने से कुछ नहीं होगा, उसकी एक संख्या है निश्चित, जो उन्होंने गर्णा करी हुई है, कि इतनी संख्या, इतने दिन में, और प्रते दिन इतना, और किस माला पे, और बाकी जो चीजे हैं, घंटा, जंगरू, इन सब चीज धीरे धीरे उन मंत्रों की वाइबरेशन इतनी तीवर हो जाती है, तो जबान की आदत नहीं होती उन मंत्रों को करने की, उस जीप पे उन मंत्र जब आ जाता है, और उसकी वही वाइबरेशन शुरू हो जाती है, तो वहाँ पे उस केंदर पे, जो सातों चक्र हैं, जिस च सित्रण के रूप में दर्श्या गया है कि हमने अगर इस परकार का मंतर करा तो इस परकार की STEPHAN mentor हो जाए कि तो फूरतने लगता है और फूरतने से पहले जोर मारता है तो बाहर की तरफ धका लगता है और और उसको ऐसे लगता है कि वो कुछ चीज अंदर से बाहर आ रही है और इसको जो ध्यानी नहीं होगा द्रश्टा भाव से देखता वह नहीं चलेगा तो वो उस आवेग में बहके अलग-अलग प्रकट रूपों में अपने भावों को दिखाता है कि मेरे में देवी आ गई या मैं ही भैरव हो गया या मैं ही काली हो गया तो उसको उस रूप में बताता है काई लोग बताते कि मैं ये सिद्ध हूं है वो सिद्ध हूं लेकिन वो सिद्ध बहुत छोटी सी चीज है वो सिप सीड़िया है इसलिए संत्र लोग जो पहुंचे हुए हो बताते हैं कि जब आपने एक बात करी कि अशिद्धी हो गई तो उस मंत्रों की चोट हो बात कराते हो। तो उस center की जो बीज था, वो खल गया, तो ऐसा नहीं कि आपने सवालाक मंतर कर एक सवालाक में हो गया, उसके उपर जो बीज की उपर coverage है, वो हमारे संसकारों का है, हमने कितने पाप और पुन्य करे हुए हैं, positive, negative दोनों उसके उपर हैं, उसको वो तोड़ के बाहर आता है, और उस जो बाहर जो coverage है, उसको गलाने के लिए गुरु आशिरवाद, ईष्ट, कृपा और ध्यान की विधियां बहुत जरूरी हैं, बिना ध्यान की विधियों से वो गले गा ही नहीं, और अंतर से फूटे गा ही नहीं, तो इसलिए अगर सिर्फ आप ध्यान भी करेंगे, वो ग्यान भीरो तैंद्र में जब बूल रहे हैं, तो उसमें भी ध्यान की विधियां बताई गई, बोला अतंतर गया है, तैंतर मतलब होता सिस्टम, तो वह बताया गया ज़या गया Сिस्टम को, कि आप भी ध्यान की विधियों को करो हे देफी, तो आपको ये प्राप्त ह इस ध्यान की विद्री करो जिसमें सांसों को देखा जा रहा है तो ऐसा होगा तो उस बीच को फूटते समय तो यह संसकार फूट के बाहर चले जाते हैं और उस केंद्र का पूरा शुद्धी करण हो जाता है वो केंद्र फूट गया उसके भीतर जो भी गुण विद्धिमान थे वो आपके करेक्टर हो जाते हैं आपको करने नहीं पड़ते हैं वो करेक्टर हो गए यानि कि आपको वेवहर वैसा होना शुरू हो जाता है तो अगर हम बगला मुखी के बात करें तो अगर बगला मुखी का किसी को करपा प्राप्त हो जा तो उस बीच को फूटते समय तो यह संसकार फूट के बाहर चले जाते हैं और उस केंदर का पूरा शुद्धी करण हो जाता है वो केंदर फूट गया उसके भीतर जो भी गुण विद्धिमान थे वो आपकी करेक्टर हो जाते हैं आपको करने नहीं पड़ते हैं वो करेक्टर हो गए यानि कि आपको वैवार वैसा होना शुरू हो जाता है अगर हम बगला मुखी के बात करें तो अगर बगला मुखी का किसी को कृपा प्राप्त हो जाते है यानि कि उस सेंटर पे वो परिपक हो जाता है उस center के जो गुर्ण धर्म हैं वो ये हैं कि वाचम बुखम पदम स्तंभए उनके मंतरों बुला जाता है भाई सामने वाला तो उस category का नहीं है उसने कोई तंतर नहीं सीखा है वो कोई सादक नहीं है वो समान जीव है जिसने अपने कर्मों को संसकारों को संचित करते हुए इस यात्रा में आगे बढ़ता चला जा रहा है अपनी जीवन को समान रुप से जीरा है और उसी के समक्ष वो सादक है जिसमें वो धर्म विद्मान है तो जब वो उससे बात करेगा तो उसकी द्रश्टी नीचे चुक जाती है उसके सामने बोल नहीं पाता है यानि कि उसकी जीव कील दी जाती है ऐसा बोगा जीवा कील है तो जीवा कील दी जाती है जीवा कील दी बताने का तरीका है तो जीब चुफ हो जाती है, बोल नहीं पाता है, बुद्धी स्तंबह हो जाती है, यानि कि बुद्धी का स्तंबह हो जाता है, ना वो सोच पाता है, ना समझ पाता है, ना कुछ बोलने के लिए अंदर से आता है, तो ये उसका गुण है, लेकिन इसको भी अगर गुरू के सा देशा fry देता है कि किस दिशल में जाना आब तुमने यह मंतर कर लिया है अब शांद बैटना कौं सा ध्यान करना gagner तो उनको जब करता हुँ आगे बढ़ता है और इसी के सिस्टम में अलग-अलग केंद्रों में अलग-अलग शक्तियां विराज़बान है उन शक्तियों को जागरत करता हूगा दीरे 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 अपनी आत्रा पर बढ़ता है और मुलाधार में जो शक्ति विराजबान है उसके साथ समागम करने के लिए उठाओते हैं इसलिए काली का जब चित्राम देखते हैं तो वो मारती, काटती, चीकती, चिलाती, फाडती, सब को मारती हुई आगर बढ़ती है भायवारूप में, क्योंकि उसका उगर तम रूप है, और वो तंत्र का रूप है, कहीं कहीं आपने काली के मुस्कराता हुआ भी देखा होगा, भायरूप की बहुत सौम में रूप भी देखे होंगे, लेकिन उनके जो सौम में तम रूप भी हैं, वो भी बहुत भायानक हैं, इसलिए मैं सबसे पहले सादकों को, भटुक भायरूप के बाल रूप है, उनकी सादना और उनका मंत्र देना शुरूब करता हूँ, तोकि हर सादक की ख्षिमता नहीं होती है, तंत्र के जो समराट बोले जाते हूँ, वो भगवान भहरूप नाथी बोले जाते हैं, बिना भगवान भहरूप से आग्या लिए, कोई भी व्यक्ति अगर तंत्र मुतरता है, वो निश्चत तोरबे विक्षत होता है, और मृत्यू और अधोगति को प्राप्त होता है। क्योंकि उनहीं कोई आशिर्वाद है, या उनहीं का ही छेतर है तंत्र, क्योंकि जो भहरूप हैं, वही शिव हैं, और जो विज्ञान भहरव तंत्र को इसी लिए ही विज्ञान भहरव तंत्र बोला जाता है क्योंकि दे तो शिव रहे हैं गुरु रूप में यानि कि गुरु रूप में जब बैठता है तो वो भहरव ही बैठता है भहरव से बड़ा कोई गुरु है ही नहीं यानि कि जो भी गुरु पदासीन हैं, जो बास्तिवी गुरुप में गुरु और शिश परंपरा को लेके चल रहे हैं, उनमें वो जो भैरवतत्व है, वो ही उनके मुखार विंद से सादकों को गाइड करते हुए चलता है। सिद्धी और सादना को चक्कर से नहीं निकल पाएगा। ऐसे बहुत सारे सादक आते हैं, जो धाए-धाए सो देख्षा लेके बैठे हुए हैं, अभी भी उनके अंदर वो लोग है और लालच है कि मैं देख्षा ले लूँ, अब दूसरे गुरु से ले लेता हूँ, मेरी प उसको वो इस्ट, वो भहरव उसी स्थान पर धीवरे सरका के ले जाता है, जहां उसको होना चाहिए, उनको उनके मन के विकारों से दूर करता है, यह जितनी वे छुद्र शक्तियां हैं, चाहे अपसरा है, चेपरी हैं, चिन हैं, भूत हैं, यह बहुत छोटी हैं, और पकड़ के अपनी दुकान सजा के ओजागिरी करने बैड़ जाता है, तो लोग उसको तांतरी कहना शुरू कर देते हैं, तो तांतर का जो इतना विक्यात रूप है, उस सिमट के बस एक छुटी सी दुकान में एक छोकड़ी में बाबा के सो दस पचास रुपे के चक्कर मे बिग जाता है, तो बस एक छुटी सी दुकान में एक छोकड़ी में बाबा के सो दस पचास रुपे के चक्कर में बिग जाता है, और यही हर जगे फैला हुआ है, क्योंकि तंतर में आधिकतर जेतने लोग हैं, वो तो बन बन गवार जाहिल हैं, जिनका पीछे को कोई होना शुब हो गया, तंतर जाड़ फुक नहीं है, तंतर कोई सिद्धी साधना नहीं है, तंतर पूरा को पूरा गुझ्यान है, जीव को शिव से मिलाने का, इसलिए ही तंतर का नाम शिव बार बार बोलते हैं, गुप्त रखो, गुप्त इसलिए रखो, क्योंकि जो बाहर जाता है वो शक्तिहीन हो जाता है जितना रहस में रहेगा उतना ज़्यादा पावरफुल रहेगा और तंत्र में साफ साफ ये बोला गया है कि आप साधक को मौन रखिए आप साधक अपनी दरश्टी नीचे करके चलिए साधक ब्रमचर्रे का पालन करें, साधक जमीन पे सोए, साधक बाहर का कुछ भी ना खाए, अपने हाथ का बनाय हुआ खाए, निश्चित समय पे खाए, रोज सुभे चार बजे से पहले उठ जाए, चार बजे अपना पूजन पाजन ध्यान इत्यादी शुरू कर दे तंत्री की कि जो दिमागी वाइबरेशन है, सब शांत रहती है, सब शांत रहती है, क्योंकि जब आप दिन भर काम करते हैं, हजारों तरे के विचार चलते हैं, और पूरी आधी प्रत्पी पर वही चल रहा है लूट, खसूट एक की उपर एक पैर रखे निकलना, मुझे वह बनना है, मुझे ये बनना है, मुझे वह पराप करना है, किसी गयत्या हो रही है, तो जो पूरे दिन भर का जो समय है, उस समय आप साधना के लिए नहीं अलाओड है आपका समय वो है तंत्र में रात्री का दस ग्यारा बज़े के बाद जब पूरी आधी प्रत्री शान्त हो जाती है, वरक्ष, जेव, जितने भी हैं सब शान्त हो जाते हैं और उनकी जो अबरेशन है, बिलकु साइलेंट हो जाती है, उस समय जो साधना के लिए पूरी दूर्जा से बैठता है, उसको निश्चित तोर पर सफलता मिलती है तंत्र में रात्री में इसलिए उस साधना को करने के लिए बोला गया है, दस ग्यारा बज़े के बाद बैठिये, दो तीन बज़े तक बैठिये, दो बज़े बैठेंगे एक घंटा विश्राम करेंगे उसके बाद फिर चार बज़ बढ़ जाईगे क्योंकि चार बज़े साइंटिफिकली अगर आब इस चीज़ को देखेंगे तो जो हम खाना खाते हैं रात्री में, उसमें इसे एक रात्री में दरव रिस्ता है क्योंकि कि वो नीचे सारा निकलता होता तो उसमें सिक दरव रिस्ता है मैं इसको खूलिके नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने अभी सारी चीज़े बताई है तो मैं इशारों में बताऊंगा कि वो जो दरव रिस्ता है वो मूला धार पर चोट मारता है मूला धार पर जो चोट मारता है यानि कि कुंडरीनी को नीचे उठाने के लिए वो प्रोसेस में रहता है उसमें इसलिए आपने देखा होगा कि जितनी भी लड़कों की प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम यह है कि सब्सक्राइब विए विए पाथ के हो जाता है वही चार-पांच बजे का ही समय रहता किसी डॉक्टर से बात करी वही बताएगा किसी भी ललके से बात करी उसी समय ही नीचो चोट मार रही होती है वो शक्ति और उस समय कनेक्ट किस से करेगे अगर आपका मन होगा तो मन में चल रहे है जितने भी पुरानी फिल्मे हैं चित्रे हैं और जो भी पुराना जन्मों का संसकार है वो सब यही भरा हुआ है तो हिट मारती उपर कि चलो उपर शिव सिमिलन के लिए अब यहां कहां शिव हुआ है तो मन में जो होता है वह सको चित्रण दग जाता है इसे लिए उनको जो है नंगीश्तियां देखती है अलग अलग चीज़ें देखती है और उनका वो काम अगवचार मोगे पही तरफ बहचा ता इस की दो को शिव सिमिलन करा सकता था उस कंडलनी का उस सक्ती का श इसी लीए ही अगर आप किसी स्पेशलिस से मिलेंगे वो आपको बताएगा कि अगर आपके अंदर कुछ कमी है तो वो कहा बटा सुबेरे का जो समय है ना उस समय सेक्स करो इसे लिए ही बताता है क्योंकि वो जानता है उस साइंस को बहुत गयराहि से क्यों जो पचाया हुआ है, वो उस समय नीचे चोट मारता है, इसलिए उस समय उतेजना होती है, और इसलिए साधक को बोला जाता है, कि सविरे चार बज़ उटके बैड़ जाओ, क्यों, कोई वहाँ चोट मार रही है उस समय, रेड़ की सीधी करके ऐसे बैड़ जाओ, और ध्यान समय पे जो हर साधक का समय है, उस समय पे उसका उससे मिलन होता है, कुछ साधक उसको ऐसे बोलते हैं, कि उपर से उस समय बरस रहा है, वो बताने का दूसरा तरीका है, क्योंकि नीचे से उपर चोट पड़ रही है, तो उपर हिट हो रही है, तो उपर हल चल हो रही है, तो यहां जो कैलाश विराजमान है, जो शिव विराजमान है, उसके उसका मिलन होता है। और जब मिलन हो जाता है और शक्ति फूट के इस ब्रह्म में लेन हो जाती है, तब ही भीतर जो बैठा शिव है, उसके भीतर से उद्गवश होता है, की शिवो हम भार्वो हम लेंद में, तब उसकी उपस्तिति इस अस्तित्व में लेंग हो जाती है, तब वो स्वैम बच्टा रही है, और पूरा का पूरा जो तंत्र का सिस्टम है, वो सिर्फ इतनी सी बात बता रहा है, वो कोई साधना सिद्धी के पीछे नहीं पड़ा हुआ तंतर सिर्फ यहीं बता रहाँ और कुझे में नहीं बता रहा स्वागत है इस वीडियो सिरीज में हम शिव और पारवती के बीच के सम्वात की बात करेंगे जिसमें ग्यान, मुक्ती या मोक्ष पानी की 112 विदियो का वर्णन है जो भगवान शिव दुआरा पारवती को बताए गए तो सबसे पहले तंत्र को समझते हैं तंत्र के मामले में लोगों ने कुछ गलत धरनाय बना रखी है जादतर लोग तंत्र को संभोग से जोड़ कर देखते हैं हलाकि तंत्र का मतलब होता है तरीका, विदी तंत्र की इन विदियों में जादतर जो चर्चा हुई है वो ग्यान मार्ग, भक्ती मार्ग और कर्म का मार्ग है विज्यान भहरव तंत्र की सभी विदियों में परम ज्यान को पाने के मार्ग हैं और उन विदियों के बीच आपको भहत कुछ ऐसा प्राप्त हो जाता है जिससे सादक भटक जाता है जैसे तांत्री विद्या वशीकरन जादू टोना इत्यादी परंतु विज्यान भहरव तंत्र का यह उपयोग नहीं बल्कि इसका उद्यश तो परम ज्यान पाने का है तो चलिए आज विज्यान भहरव तंत्र की 112 ध्यान विदियों में कुछ विदियों के बारे में जानेंगे बाकी विदियां आपको मेरे आने वाले वीडियोज में मिल जाएंगी तो पहला मार्ग है कर्म मार्ग में सांस की धारना का जैसे सांस बाहर आती है तो हम उसे सांस को छोड़ना कहते हैं जिसे रेचक भी कहा जाता है और विज्यान भैरव तंत्र में उसे प्राण स्वास कहा गया है मतलब जब प्राण या रेचक शब्द आए तो उसका मतलब होता है सांस को छोड़ना और ठीक वैसे ही स्वास को अंदर लेने को हम सांस का लेना कहते हैं जिसे पूरक भी कहा जाता है और विज्यान भैरव तंत्र में इसे अपान स्वास या जीव कहा गया है तो जब हम स्वास को अंदर लेते हैं तो अंदर लेने के बाद कुछ देर रुकते हैं और ठीक वैसे ही जब हम स्वास को बाहर छोड़ते हैं तो सौंस को बाहर छोड़ते समय फिर हम कुछ दिर रुखते हैं तो सौंस को भीतर लेने के बाद रुकना और सौंस को छोड़ने के बाद जो रुखना होता है यानि आती-जाती सासों के बीच में जो गैप है जो एक अन्तराल है एक ठेयराव है उसे कुम्भगवी कहा जाता तो विज्ञान भैरव तंत्र में पांच धारणाएं स्वास पर हैं भैरव यानि शिव कहते हैं उर्जा के बनने और बिखरने के स्वबाफ से ही बाहर आता हुआ स्वास और अंदर जाता हुआ जीव स्वास निरंतर चलता रहता है इन दोनों ही स्वास की उत्पत्ति बिंद आने के बाद और बाहर जाती हुई सांस बाहर जाने के बाद एक्षण के लिए विलीन हो जाती है उस मध्यस्तिती का विकास करने पर चेतना का भैरव स्वरूप प्रकाशित हो जाता है तीसरी धारणा स्वास रूपी प्रांट शक्ति और जीव शक्ति ना बाहर जाए ना अंदर आये उस मध्यस्तिति को विक्सित करने पर सादक अपने भैरफ स्वरूप को पहचान लेता है चोथी धारना बहरी कुम्बक और अंतर कुम्बक की मध्य स्तिती के विकास करने पर प्रान और अपान शांत होने पर चंछलता शांत होकर छेतना का शांत शुरूप प्रकाशित होता है तो पहली ये चारो धारनाइ सुआस पर हैं एक जैसी ही प्रतीत होती है भगवान शिव इन धार्णाओं के बारे में बताते हैं कि उर्जा के स्वभाब की वज़े से ये सांस चलती रहती है स्वांस कहां से शुरू होती है उस पर विचार करने से परम उर्जा के वारे में खयाल आता है यानि अपनी स्वांसों पर ध्यान दें कि वह कैसे चल रही है आज की हमारी इस विजी लाइफ में हम इस पर इतना भी ध्यान नहीं देते कि हमारी स्वांस चल रही है या नहीं चल रही है यहाँ यह कहने का अर्थ है कि थोड़े समय के लिए बैठ जाओ और अपनी ही सांसों को देखो कि यह कहां से चल रही है कहां से आ रही है आती जाती सांसों के बीच में हम कितनी देर रुकते हैं दोनों के बीच में कितना अंतराल है इसे प्राकर्टिक रूप से देखें फिर धीरे धीरे स्वांस को छोड़ने के बाद लंबे समय तक रुकें और उस रुकने पर गौर करें ऐसे ही स्वांस को अंदर लेने के बाद लंबे समय तक रुकें और उस समय पर गौर करें वहाँ ध्यान दें स्वांस को रोकते समय आपके भीतर क्या-क्या होता है उसे देखते रहें इस पर ध्यान देने से आपका मन शान्त हो जाएगा और हम जिन भौतिक बातों के लिए दोड़ते रहते हैं वह सभी भौतिक चिंताएं कम हो जाएंगी जैसे ही हम शान्त होकर बैठेंगे आपके अंदर जो घटना घटने वाली है वह कोई एक दिन में नहीं घटेगी आपको ये वीडियो देखकर लग सकता है कि आप दो-चार दिन बैठेंगे और सांस का ये परियोग करेंगे तो शायद कुछ हो जाएगा पर ये इतना आसान नहीं है सांस के बीच की स्थिती को पकड़ने में देर लगती है और जब आपका मन और आपके विचार शान्त हो जाएं तब ही समझना कि आपने बीच की स्थिती पकड़ ली है आपके मन में विचार चल रहे है या आपके मन में ऐसा भी विचार आता है कि हाँ अब मैंने बीच की स्थिती पकड़ ली है और मैं निर्विचार या शुन्ने की अवस्ता में हूँ तो इसका सही अर्थ ये है कि आप अभी बीच की स्थिती में नहीं है ये मन के ही द्वारा दिया जाने वाला एक धोका है अब स्वास की पांचवी धारना जब आप अपने मुँ और नाक को बंद करके स्वास रोकने का प्रयास करते हैं और इसे थोड़ा लंबे समय तक करते हैं शुरुवात में ये आपसे आसानी से नहीं होगा परंतु धीरे धीरे जब आप स्वास को अपने भीतर रोक के रखेंगे तो स्वास के उर्जा के उस फोर्स से आपके शरील में चीटी चलने जैसा अनुभव होगा उस अनुभव को देखते रहने से और उसको विक्सित करने से आपको आनंद मिलेगा ध्यान देना इन सभी धारनाओं में याद रखना है कि हमें केवल धारना करनी है यानि इन सबको बिना तरक लगाए गहरे में मान लेना है फिर इसमें परमात्मा से जो भी अनुभव मिलना होगा वे मिलेगा और अगर कोई अनुभव नहीं मिलता तो हम अपनी तरफ से जल्दवाजी नहीं कर सकते परमात्म रूपी अनुबब ये हमारे हाथ में नहीं होता जब उसकी किरपा होगी तब ये हो जाएगा आपको केवल किरिया करनी है ये विदी करनी है और पूरी तरह से परमात्मा पर समर्पित करके करना है बाके सब कुछ उसी पर छोड़ देना है और दूसरी बात ये सब करके हम केवल शान्त होंगे और उस परम उर्जा को जान पाएंगे इससे कोई भौतिक लाव या सिध्यों की आशा मत करना और इन विदीयों को आप दिन में कभी भी कर सकते हैं आपको जब भी समय मिले इसका प्रयास करते रहे तो विज्यान भैरफ का ये पहला भाग था जिसमें स्वास के उपर पांच धारनाई थी याद रखना इन पांचों धारनाओं को आपको भीतर से मान लेना है और फिर इसे परयोग करते हुए इस मान लेने को आपको स्वेहम से जानना है तो विज्यान भैरफ दंत्र का अगला भाग देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और अगर चैनल पर पहली वार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे आप आध्यात्म से और घहरा जुड़ सकें तथा इसमें घहरा उतर सकें नमस्कार मैं संतोर शर्मा आपका मिठ आज स्वाम सर्चा करें और एक सुत्र के बारे में विज्यान भारे उतर सांस्तर से इस सुत्र में शिव कहते हैं कि प्रिया देवी प्रेम किये जाने के एक शण में जैसे की वह नीत्य जीवन हो नीत्य जीवन क्या है और क्यों कहते हैं शिव कि प्रेम किये जाने के एक शण में दियान किये जाने एक शण में नहीं कहरे है शिव प्रेम किये जाने एक्षन में कह रहे हैं, प्रेम के बार में क्यों बात कर रहे हैं? शिव को तो हम महायोगी, आदियोगी, तरबयोगी, समसानवासी, किस्त्वकार के सग्या उपादियों से निवोसित करते हैं, तो शिव प्रेम के बार में क्यों बात कर रहे हैं? लेकिन आप देखें हों इक शिफ अर्दम परवती के साथ रहते हैं शिफ परवती विराजमान जब होते हैं उनका तो प्रेम है उच छलगता है अर्दनारिश्व ने जो फोटो है शिफ परवती का ओर किसी देवता का किसी अभवान का नहीं है और मगदान है शिफ का है अर्दनारिश्व वह इस सीुन आप प्रेम के जाने तरहने होनग मुहबत में और जिस्से आप प्रेम करते हैं जब आपके साथ प्रेम में आबध्य होते हैं हालिंगन में, चुम्बन में, या संभोग में, तो उसमें ऐसे प्रमिश करो, ऐसे उत्रो, ऐसे करो, जैसे कि वह नित्य जीवन हो, प्रेम, लब, बाइबल गहता है, लब इस गौड, प्रेम, मृत्यू, ध्यान, ये एक उचेप के एक्ष्रियंसेस है, ध्यान में आप कि पूरा ही खो देते हैं, और प्रेम में, आदमें ऐसा डूपता है, कि ये लोग कहते हैं, लब इस ब्लाइब, इतना प्रफुल दित, महादित खो जाता है, प्रेम की हर्दम, इसके सामने, अपने प्रेमिका की छवी, या कोई लड़की है, तो जिस लड़का से प्तार कर ही नहीं किया, जदि जिसने किसी इंसान से प्रेम नहीं किया, तो इस्वर से प्रेम करने के बाद तो बहुत देखी बाद है, इस्वर से प्रेम करने से पहले, किसी से प्रेम करना हो, किसी से प्रेम करने से पहले अपने आप से प्रेम करना हो, जदि आप अपने आप से प् वेसे भस्तिस स्कत्पड़े, कि भाई, कि सदरी कितनी है, जोड लिए कितना बन जाएगा, घर कैसे बसाएगा, ये लाज बीडियो में इसके लागए, जोड तो हिसाब किताब, मैथमेटिक्स का, क्या जोचे कहता है, मैथमेटिकल लग, नहीं होता है, ये मोशन से जुड़ हुआ है, ये मोहबद, तो शिल कहते हैं कि, आफ अपने प्रेमी के साथ में, या प्रेमी के साथ में, प्रेम में ऐसे प्रवेश करो, कि जैसे वह नित्य जीवन हो, ये नित्य जीवन क्या है, पहले इसको समझ ले तो पूरी सेंटेंस समझ में आ जाएगा, नित्य जीवन, जीवन क्या है, हमरा जीवन क्या है, जो बीत चुका है, जो हो रहा है, जो आने वाला है, इसको हम जीवन कहते हैं, मत्त जन्म और बित्यू का जी काल खंड है, इसमें जो हम गती कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं, जीवन, समय, एक अवधी है, एक बंदा पैदा हुआ, 1950 में, मरे 2015 में तो यह जो 65 यह का एक लाइफ स्पान हुआ जैसे बड़ा होता जाता है दस्तलका हो गया बिस्तलका हो गया बिस्तलका के बाद में यह उसका अतीत हो गया अभी चल रहा है अभी जो जा चुका है वो अभी नहीं है जो आने वाला है वो अभी नहीं है अभी है क्या अभी जो है वो है नित्यजीवन शास्वत यही है वर्तमान ही नित्य जीवन है वर्तमान को समय की परिवाशा में प्रयोग करना या समय की हिसाब से तोड़ना गलत है समय तो अतीत हो सकता है या भविष्ट हो सकता है वरतमान समय का हिस्टा नहीं है क्योंकि हर पल हर पल समय चुप रहा है यह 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 तो यह जो हर पल समय चला जा रहा है तो जो आप जिन्दा हो जो जीवन आपका अभी चल रहा है जिसमें अभी आप हो यही सास्वत है यही न मृत्यू, मृत्यू काब घटित होगी? आपकी मृत्यू अतित में घटित हो सकती है क्या? नहीं हो सकती है आपकी मृत्यू भविष्य में घटित हो सकती है क्या? नहीं हो सकती मृत्यू death ना तो past में हो सकता है ना future में हो सकता है मृद्धुक केवल वर्तमार में अभी हो सकता है जैसे प्रेव ना तो अतित में हो सकता है ध्यान, ना अतित में, ना हुषवत में, ये सभी अभी की चीज़े हैं, अभी हो सकता है, इससे कहतए है कि नित्याजीवन, ये सास्वत समय, जो गती है समय की ये गती हो जुनतल होती है, जैसे आपका अतित, आप मानिए कि x y axis है y axis negative यह आपका past और y axis positive यह आपका भविश है यह center बीच का जो है x और y axis का जो point है जहां जूडता है यह खिशकता जा रहा है यह आपका वर्तमान है और यह वर्तमान नित्य जीवन है जो रीत तो रहा है लेकि नहीं भी रहा है जो रीत रहा है लेकि नहीं रीत रहा है तो इसे क्या कहेंगे कि समय है जो है भी और नहीं भी है बाइबल में दुर्दिसस से कहा गया, इसने पूछा कि स्वर्ग में क्या होगा, वो कहते हैं कि स्वर्ग में समय नहीं होगा, क्योंकि समय में जो हम रहते हैं, जो भी समय के दाइरे में आएगा, उसका बिनाश होगा, जो की काल के दाइरे में आएगा, उसका बिनाश होगा जैसे काली है काली समय से परे है वो हरदम है आदिशक्ती है और अभी भी है और हरदम रहेंगी सदा सरदा रहेंगी इसलिए कालातीत है काली है इसलिए महाकाल के उपर में खड़ी हुई है काली जो महाकाल के उपर में अपना पे लग कर खड़ी हुई है काली ये बता लिए हैं कि वो काला तीत है वो समय के बंदर में नहीं आते तो स्वर्ग में जिसस कहते हैं कि वहां समय नहीं है तो जब आप प्रेम की खिशन में होते हैं आलिंगर बद्ध होते हैं वो प्रेमे पूरे डूबे होते हैं तो उस समय आपको समय का ग्याने रहता है समय को आप भूल जाते हैं मन जो हैं सुन्य हो जाता है आप भविश्च्च के बारे में नहीं सोचते हैं उस समय नहीं अतित के बारे में सोचते हैं तो आप कहा रहते हैं अभी और अभी सास्वत है खर्दम है क्योंकि अभी फिर अभी फिर अभी इसको कहते है नित्य जीवन शिर्व कहते है नित्य जीवन तो प्रेम में ऐसे उतरो कि जैसे आप इस नित्य जीवन में है शिर्व ये कह रहे जैसे कि शरीर की जो बोध है वो खतम हो जाए आपकी जो द्रिष्टी है उस द्रिष्टी में केबल प्रेम ही प्रेम हो इतने गहरे उतर जाओ इतने गहरे उतर जाओ कि तुम ही प्रेम बन जाओ जैसे गोपियां कृष्णे ही बन जाते थे ये क्रिष्ण भूपी बन जाते थे उस प्रकार से जब आप अपने प्रेमी के साथ हो तो उसमें प्रेम में इतना डुबा दो कि वर्तवान में ही जियो और ये सक्ष है आप जो गहरे प्रेम के क्रिष्ण में आप बतित के बार में नहीं सोचते रहते हैं ना ही जादा है तो वर्तमान में रहने की कला जो है तो स्टेंज अप्रेजट आप इने किदाब देखेंगे इसके बार में उसमें काफी चर्चा की गई है मन की गती के बारे में समय के बारे में उसको देखें जाने और यह सिखें कला कि वर्तवा में किसे जिया जाए जो लोग अतीत में जीते हैं या भविश्व में जीते हैं उनका मन हर्दम उल्जन से भरावा होता है स्ट्रेस्पूल होता है या गिल्ड से भराव होता है गलत कुछ काम किये थे अतीत में उसका पस्चा दाब भविश् दिन्न की निन में आना शर्व में जिद्ने सरे साइक्स्रोपाइटिक एसू होते हैं वह इसे होता है क्यूंकि हम अतीत या भौ कुछ देरी जिने कोसे करते हैं समय में के साथ यूने को उसुकि Parlament जो कि सास्वत जो कि इपने from पुर्जा है उसमें जीना भूल चुके हैं इसलिए कि μας अशाहत्वγं जैसे ही में वर्तवार में हम जीने की खताप्राज में करने हम प्रयोग और प्रयोग यहसे चुक्ति ऐसे त्टीति लोग भिर्त्यू पुर्तियू और बनों कि शक्ता को सकते हैं अधित्सिंहा नहीं हो सकता है तो एक जर्याः तरीका है इस सुत्र को प्रडोब करने के देखें सब्सके और इसको अपने जीवन में उतारें और वर्तबान जीना अनन्द में रहना सिकें आत्म सक्षाकार तब हो सकता है जाओ, रुख जाएं, थम जाएं, ठहर जाएं वर्तबान में, न कि घिषते रहें और पिटते रहें, लग याज़े कोई पेंडर नहीं हो, अतीत में एक तरफ, भविष्ण में एक तरफ, अतीत की तरफ, भविष्ण की तरफ, बीच में रु तरफ, ठरफ, गशलया में, एक सव नव चक्र है, उन में से, मुख्य है 12, और उन में से भी मुख्य है नव, और उन में से भी मुख्य साथ चक्र है चक्र वाने जहां नस्णालियां सब एक होते हैं वहां पीछ में तो हमारे शरीर में कई चक्र है एक मुलादार चक्र जहां रीड की हड़ी शुरूत गुदप्रदेश है गुदप्रदेश के पास है वो मुलाधार उससे उपर है जननेंद्रे के पीछे वो स्वादिष्टान चक्र और तीसरा है नाभी पे हैं नाभी में जो है वो मनिपूर चक्र कहते हैं फिर हृदई में हैं एक चक्र अनाहत चक्र फिर गले में हैं इस चक्र को कहते हैं विशुद्धी चक्र और दोनों बहों के बीच में हैं अग्या चक्र ये सब डुक्लस ग्लाइन्स के अंडॉक्रेब्स system में इन सब का वरडन हैं अंग्रेजी जो system है मेडिसन का उसमें उन्होंने भी इन चीज़ों को माना इंडॉक्रेब्स anytime हमारे पूरवज नितने हुजारों साल पहले इस बार को जानते थे अचा फिर जो पीचुटरी ग्लैंट स्पीनियल ग्लैंट करते हैं आग्या चक्र फिर सहस्रार हाइपोधालमस करते हैं जब चक्र पर ध्यान देते हो पहले तो कुछ नहीं अनुभव होता है सिरफ ब्लैंकनेस आते हैं खालीपन फिर थोड़ा समय के बाल वहां स्पंदन होने लगता है तरंग का अनुभव होता है फिर तरंगों के अनुभव के पस्चात प्रकाश अनुभव में आता है तो तीन स्टेजस है एकी साथ नहीं होगा पहले तो कुछ नहीं खालीपन होता है फिर आप लोग ध्यान कर रहे हो साहज समाधी कर रहे हो बहुत दिन से ध्यान कर रहे हो आपको मैसूस होता होगा जब ध्यान में बढ़ते कुछ वाइब्रेशन तरंगों का अनुभव आता है कितन में कोई सो रहे हो तो उनके सिर के उपर बारा अंगुल के बीच में ऐसे हाथ करो उनका नाम लो या सिरफ हाथ करो तो वो जग जाएगा उनको छूने की ज़रूरत नहीं हमारा सूक्षम शरीर बारा अंगुल पर कथम होता है मन इतना बड़ा है इसको बाइग्यानिकों न के लिए इन फोटोग्रफी बाइगर ले कि तुमारे आभा मंडल का चित्र भी निकालते हैं अबे और तुम ध्यान करते हो सुदशन क्रिया करने के बाद आभा मंडल का चित्र लो और पहले लो बहुत बड़ा फरक होता है हमारा सूक्षम शरीर स्टूल शरीर से बड़ा ह जब सूक्षम शरीर सिकूडता है तब हमको अच्छा नहीं लगता जब भी आपको अच्छा लगा खुशी महसूस हुई उसके साथ क्या अनुबव हुआ ऐसा लगा कुछ फैलता हुआ अनुबव में आए जब दुख होता तो क्या अनुबव करते हैं जैसे कुछ सिकूड अनुबव करते हैं यही हमारा मन है यही हमारी चेतना है तो ना समझ लो आत्महत्या करते हैं पता क्या हो रहा उनके साथ उनका मन सिकूड गया अब शरीर रहने के लिए अच्छा नहीं लगा अरे बढ़े कुछ नहीं थोड़ा सा फूंक मारो प्राणायाम करो बस्तरिका करो देखो तुमारे सुक्षम शरीर वापस यधास्तिती हो जाएगा इस विज्ञान को नहीं जानते हुए हम कितने लोग आत्महत्या कर रहे हैं मन लो आपकी जैकेट बहुत टाइट हो तो आप उससे निकलना चाहते हो कि नहीं आपका प्राणायाम करेंगे ज्यान करेंगे क्रिया करेंगे क्या होता है सुक्षम शरीर फिर मजबूत होने लगता है अपना नॉर्मल स्टेट पर आ जाता है फिर कोई आत्महत्या नहीं करता है तो शरीर में एक द्वादशान्त गोलते हैं बारा अंगुल के ऊपर इदर एक चक्र है सिर के ऊपर भी एक चक्र है वहाँ आपका सुक्षम शरीर का अंध होता है मगर आप साधना के दरिये को बढ़ा होगे तो आपका सुक्षम शरीर कारण शरीर बहुत बढ़ा हो रहा है वही ईश्वर साक्षातकार है जब स्तूल शरीर से सुक्षम शरीर से अपना कारण शरीर जिसका व्यापती सब जगे है कैसा जैसे टेलिविशन का जो तरंग है वो तरंग सिरफ आपके घर में कमरे में है कि सब जगे है वो तरंग सब जगे व्यापत है ऐसे हमारे बीतर जो चेतना है वो स्तूल रूप में शरीर बना सुक्षम रूप में मन बना और कारण रूप से तरंग के रूप में सब जगे व्यापत हुआ है इसलिए इस देश में मंत्र को बहुत महत्व दिया है एक उंकार सत्नाम करता पुरण एक उंकार ही सत्नाम सच्छा नाम है वही अस्तित्व में इस आवाज को तुम सुन सकते हो एक उंकार दुनिया के कंकं में उंकार है दुनिया ही नहीं पुरे विश्र ब्रहमांड के कंकं में उंकार है अब शंकर कहते हैं प्रणवादी समुझार्या किस ओमकार का उचारण करो वो करते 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 भी तुम्हारा मन उसमें लई हो जाए तो तुम भायरव को प्राप्त करोगे भायरव अवस्ता खाली हो जाओगे तो ओमकार का ध्वनी ओमकार करने से पहले और बाद में भी तुम उस चैतन्य सत्ता में मिलीन होते हो या जागिरत होते हो अनहते पात्र करने अभगने शब्दे सरिद्रते शब्द ब्रह्मन निष्णाता परंब्रह्मादिकज्चत अनहत नाद को सुन लो अपने बीतर या अभगन शब्द जैसे एर कंडिशन के आवाज आ रहे है एक साथ या एक जर्णा पानी की जर्णे का आवाज सुनते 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 सुन शाद जब लोग आत्महत्या करने जाते हैं जब पानी में कुदने के लिए लोग जाते हैं कम लोग मरते हैं उसमें पता हैं वहाँ पानी की किनारे जाके बैठते ही या देखते ही कुछ मन में होने लगता है कुछ मन शान्त हो जाता है बैसे तलाब में नजियों में खूद के मरने वालों की संक्या बहुत कम है फंखे में लटकर के मरने वाले जादा जलकी श्रोत के पास बैठके उसकी धारा की जो खलखल को सुनते रहो वो खलखल की आवाज में नीरव में तुम अपने आपको खो देते हो उस स्तिती में तुम भैर के करीब हो जाते हो फिर शिव कहते है शब्द को सुनते जोनते सुनते फिर शब्द के परेचले जाना कि शब्द भी कुछ समय के बाद भोज लगता है भारी लगती है आप सब को लगता ही है न बहुत जाधा लौट स्पिकर हैं ज्यादा कोई भजन करते रहे या कोई भी काना चलता रहे लगता कभ इससे मुक्ति हो जितने हम समवेधनशील होते हैं उतने हमको सूक्ष्म शब्द पसंद आने लगते हैं जो कम समवेधनशील है हार्ड रॉक पसंद करते हैं एक दम मोटा वो रॉक बैंड उससे क्या होता हमारे शरीर के अलग-अलग चक्रों पर भी नाद का असर होता है बेसर्द स्पाइन पहला चक्र पर रॉक बैंड का असर होता है इसलिए उनको अच्छा लगता है फिर वहां से उपर जाएंगे नाभी नाभी में तन्तुवाद्य का असर करता है आप सितार बजाए बीना बजाए या कोई मेटालिक स्क्राइच होता है ना कहां आपको अनुबह होता है कोई लोहे का कुरसी या कुछ खीचे तो आपको उसका असर कहां पढ़ता बताओ पेट में पढ़ता है नाभी से घृदई तक तन्तुवाद्य का है तन्तुवाद्य मनें तार से बनी हुई होती है सितार हो यह सब गिटार सितार सब इदर फिर खृदई से लेके गले तक का असर बासुरी की है फ्लूट इंस्टुमेंट्स का है फिर वहाँ से चलोगे भृूमध्य में गंटी और शंग हमारे मंदिरों में भी ऐसे ही सब रखा जाता था सबसे बाहर बड़े बड़े नगारी नबत्योए ट्रम से सब रखते थे उधर से नीचे जाते जाते घर्ग गरुकर में सिर्फ गंटी ओते हैं छोटी सी शंग कोते हैं अब बच्चों को सुलाना हो तो रॉक म्यूजिक लगाओ कोई बच्चा नहीं सो पाएगा दुनिया प्रक्री उनके लिए क्या जिंगल बिल जिंगल चुटी सी गंटी चुटी सी आवाजो तरंगो जलतरंग पियानो इस तरह कि इन चीजों से बच्चे सो जाते हैं शांत हो जाते हैं बच्चा बोलने से पह जले गाले आप बोले गाते हैं हर व्यक्ती जीवन में गाते हैं चाहे शवर के नीचे भी गाले संगीत भी एक माध्यम है यहां शिव करें संगीत की माध्यम से भी तुम मुझ चैतन्य सत्ता में आ सकते हो कोई 112 विधियां है सारे जगत में ध्यान की और प्रतेग विधी अध्वत है और 112 विधियों से आदमी परमात्मा तक पहुंच सकता है उसमें एक दूसरे से बिलकुल बिपरीत विधियां भी है इसलिए एक विधी को मानने वाला दूसरी विधी को बिलकुल गलत कहता है लेकिन वे 112 विधियां सभी व्यक्ति को ध्यान और सांती और आनंद और सत्य तक ले जाने का मार्क बन जाती इस ध्यान के इंद पर पूरी 112 विधियों का प्रयोग करने का ख्याल है और तब पहली बार प्रतिवी पर उस तरह का प्रयोग हो जिसने आज तक पृथवी पर सारे ध्यान की प्रिक्रियों को एक सााथ एक जगे हैं। हम एक भी व्यक्ति को वहां खोना न चाहेंगे, वो किसी بھی मार्क से जा सकें, उस मार्क पर ही उसे सुझाव दिये जा सकेंगे। अब अजीब अजीब विधियां हैं जिनका आपने कभी सुना भी नहीं होगा नाम एक दो विधी मैं आप से कहना चाहूँ टिबबत में एक बहुत छोटी सी विधी है बैलेंसिंग संतुलन उस विधी का नाम है कभी घर में खड़े हो जाएं सुबह इसनान करके दोनों पैर पहला ले और ख्याल करें कि आपके बाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है कि दाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है अगर बाएं पर पढ़ रहा है तो फिर आहस्ते से जोर को दाएं पर ले जाएं दो छंग दाएं पर जोर को रखें फिर बाएं पर ले जाएं एक पंधरा दिन सिर्फ सरीर का भार बाएं पर है कि दाएं पर इसको बदलते रहें और फिर ये तिब्वती प्रियोग कहता है कि फिर इस बात का प्रियोग करें कि दोनों पर भार न रह जाए आप दोनों पैर के बीच में रह जाएं और एक तीन सब्ता है का प्रियोग और जब आप बिल्कुल बीच में होंगे भार ना बाएं पर होगा ना दाएं पर जब आप बिलकुल बीच महोंगे तब आप ध्यान में प्रवेस्ट कर जाएंगे ठीक उसी छण में आप ध्यान में चले जाएंगे उपर से देखने पर लगेगा इतनी सी आसान बात करेंगे तो आसान भी मालूम पड़ेगी और कठिन भी मालूम पड़ेगी बहुत सरल मालूम पड़ती है दो पंतियों में कहीं जा सकती लेकिन लाखों लोगों ने इस छोटे से प्रियोग के द्वारा परम आनंद को उपलब्द किया है जैसे ही आप बैलन्स होते हैं न बाएं पर रह जाते हैं न दाएं पर रह जाते हैं जैसे ही दोनों के बीच में रह जाते हैं वैसे ही आप पाते हैं कि वो बैलन्सिंग वो संतुलन आपकी consciousness का चेतना का भी बैलन्सिंग हो गया चेतना भी बैलेंस्ट हो गई चेतना भी संतुलित हो गई तत काल तीर की तरह बीतर गती हो जाती ऐसे 112 विधियां हैं सारे जगत में इन सारी 112 विधियों पर विश्तरत विज्ञानिक व्यवस्था इस ध्यान के इंदर में देना चाहता हूं और नकेवल आपको समझाया जा सके बलकि आपको करवाया जा सके अगर एक विधि से न हो सके तो दूसरी विधि से करवाया जा सके लेकिन हम आपको उस मंदिर से निरास न लौटने दे क्योंकि 112 ये चरम विधियां हैं इस से जादा हो नहीं सकती अगर एक विधी काम नहीं करती, दूसरी करेगी, दूसरी नहीं करती, तीसरी करेगी और आपकी विधी ततकाल खोज ली जा सकती है कि कौन सी विधी आप पर काम करेगी आप पर कौन सी विधी काम करेगी इसकी खोजने की साइंस भी इसके खोजने का भी विज्ञान है और यदि हम इस समय देश के बड़े बड़े नगरों में और देश के बाहर भी ध्यान के ऐसे विज्ञान मंदिर निर्मित कर सके तो मनुस जाती के लिए जो आज सरवादिक पीडा और संटाप से गुजर रही है और जिसे कोई मार्ग नहीं दिखाई पड़ता क्योंकि जो जो हमने सोचा था कि इससे सब ठीक हो जाएगा उससे कुछ भी ठीक नहीं हुआ सोचा था कि लोगों के पास बोजन ठीक होगा तो सब ठीक हो जाएगा आज दुनिया में आदी दुनिया के पास बोजन बिलकुल ठीक है सोचा था लोगों के पास कपड़े होंगे मकान होंगे अच्छे रास्ते होंगे दवा होगी चिकिस्सा होगी बीमारियां कम होगी आज आदी दुनिया के पास सब है एक बड़ी अद्बुद घटना घटी है कि जिन के पास आज सब है वे ही सरवाधिक असांत बेचन और परिशान हो गए घरीब मुल्क एक अर्थ में सोबाग किसाली है भूखे मरते हुए मुल्क एक अर्थ में सौभाग किसाली क्योंकि अभी भी उनकी आसा जीवित है उन्हें ख्याल है कि समाजवाद आएगा धन बढ़ेगा धन बटेगा सब ठीक हो जाए ये आसा भी उन मुल्कों की तूट गई जहां ये सब ठीक हो गया है अब वे बड़ी निरासा में गहन निरासा में खड़े हो गए इतनी होपलेसनेस इतनी आसा रहित्ता कभी भी मनुस्त के इतहास में पैदा नहीं होई थी आज अमरीका जितना आसा हीन है उतना प्रत्वी पर कोई भी नहीं और आज अमरीका मनुस्त के इतहास में प्रत्वी का सरवाधिक संपन सरवाधिक सुखी हमारे अर्थों में सब कुछ जिसके पास है और फिर भी अचानक अनुभा हो रहा है कि कुछ भी पास नहीं है इतनी आसाहीन इस्थिती का कारण एक है हमने सोचा था जिन बातों से मिलेगा सब वो सब डिस इलूजनमेंट वो सब भरम तूट गए और अब हमें वापिस लोट कर सुनना पड़ेगा बुद्ध को, क्रश्न को क्राइस्ट को, मुहम्मत को क्योंकि उन्होंने बहुत बहुत बार बहुत पहले ये कहा था कि सब भी मिल जाए मनुस्य को लेकिन अगर स्वयम का अनुभव न मिले तो कुछ भी मिलता नहीं लेकिन हमें उनकी बात ख्याल में नहीं आ सकी नहीं आ सकती थी क्योंकि बात बड़ी कालपनिक मालूम पढ़ती थी बहुत ओटोपियन मालूम पढ़ती थी और जो लोग कहते थे धन मिल जाए मकान मिल जाए उनकी बात बड़ी प्रेक्टिकल और बैवहारिक मालूम पढ़ती थी इतहास का मजाक कि जो लोग बहुत प्रेक्टिकल थे वो बहुत ओटोपियन सिद्ध हुए और जो लोग बहुत ओटोपियन थे आज प्रत्वी पर वे ही सबसे ज़्यादा प्रेक्टिकल सिद्ध होने के करीब लेकिन धर्म अब पुराने रास्तों से नहीं लोटाया जा सकता अब धर्म नए ही रास्तों से प्रवेस करेगा उसके नए रास्ते विज्ञानिक और तकनीकी होंगे अब जिसे एक आदमी हिमाले जाता था आज भी हम सोचते हैं एक आदमी हिमाले जाए तो ध्यान में जा सकता है लेकिन कभी हमने सोचा नहीं कि हिमाले किस लिए जाता था जितना ताप कम हो जाए वातावरण में उतना भीतर प्रवेस आसान हो जाता है लेकिन कितने लोग हिमाले जा सकते हैं लेकिन बंबई में एक एर कंडिशन मेडिशन हाल हो सकता है कोई हिमाले जाने की जरूरत नहीं क्योंकि हिमाले पर जो ठंडक मिल सकती है वो बंबई में भी उपलब्ध हो सकती है अब हिमाले पर जाने की विर्थ की दौर धूप है अब तो ठीक बंबई के बीच बाजार में भी उतनी ही सीतलता उपलब्ध हो सकती जितने एक योगी को हिमाले की चोटी पर उपलब्ध होती थी उसके आसपास भी बर्फ फैलाया जा सकता है अगर बर्फ से ही कुछ लाब होना है तो बर्फ फैलाया जा सकता है अगर उचाई से कुछ लाब होता है जमीन के ग्रेविटेशन के कम होने से कुछ अलाब होता है तो बंबई में भी ग्रेविटेशन कम किया जा सकता है तो वहां भी इतना ही उत्ताब पहुच जाएगा इतनी ही गर्मी पहुच जाएगी एविरिश्ट पर जिस दिन जाने का रास्ता सीधा होगा उस दिन हम बस्तियां वहाँ भी बसा लेंगे आने वाले भविस्थ में मनुस्य जहां है वहीं सारी टेक्नलाजी और साइंस का उप्योग किया जा सकता और वहीं सारे बवस्था की जा सकती है जो कि एक योगी को बड़ी तकलीफ हो उठा के वैवस्था करनी पड़ती थी वो विज्ञान के द्वारा संभो हो गई एक सामान आदमी के लिए भी सुलब हो सकती विज्ञान और टेक्नलाजी का पूरा प्रियोग करके ही इस मंदिर को ध्यान के मंदिर को निर्मित करना है ये ध्यान का मंदिर मंदिर सिर्फ इसी अर्थों में होगा कि वो ध्यान का है अन्य था वो एक विज्ञानिक प्रियोग साला होगी इस विज्ञानिक प्रियोग साला में मनुस्यक ने जो जो खोच की है आदमी के संबंद में उसका पूरा उपयोग किया जाना चाहिए एक आदमी ध्यान करने आता है लेकिन उसका blood pressure बढ़ा हुआ है इस आदमी को ध्यान में ले जाना आसान नहीं है इस आदमी को ध्यान में ले जाना कठिन है इसके रक्तचाप की जो अधिकता है वो इसके ध्यान में बाधा बनेगी पुराने आदमी के पास रक्तचाप को नापने का कोई माध्यम नहीं था लेकिन आज के ध्यान मंदिर में रक्तचाप नापने का माध्यम हो सकता रक्त चाप को कम करने की ब्यवस्था हो सकती और फिर ध्यान में ले जाने की सुविधा बनाई जा सकती हाँ एक बार आदमी ध्यान में चला जाए तो रक्त चाप में जाना मुस्किल हो जाएगा लेकिन रक्त चाप में डूबे हुए आदमी को ध्यान में जाना मुस्किल हो जाता है सारी दुनिया के योगियों ने अल्प आहार पर जोर दिया है कम खाने पर जोर दिया है उपवास पर, अल्प आहार पर, कम भोजन पर, सम्यक आहार पर सारी दुनिया के योगियों ने जोर दिया है फिर भी उनके पास अल्प आहार क्या है इसकी ठीक ठीक जाच की कोई बैवस्था नहीं थी सिवाए अनुमान के ना उन्हें कैलोरीज का कुछ पता था ना उन्हें भोजन के तत्वों का कुछ पता था इसलिए कई बार ऐसा हुआ कि अल्प आहार के नाम पर जो चला उससे नुक्सान ही पहुँचा आज हमारे पास बहुत विज्ञानिक ब्यवस्था है कि एक आदमी को कितनी कैलोरी बोजन की जरूवत है और हम ये तै कर सकते हैं कि उसकी कितनी कैलोरी कम हो जाएं तो उसे ध्यान में आसानी हो जाएगी कितनी कैलोरी जादा हो जाएं तो कठना ही हो जाएगी अगर जादा भोजन है तो ध्यान में कठना ही हो जाएगी क्योंकि जादा भोजन जादा नीन मांगता है उसे पचाने के लिए उतनी ज़्यादा नीन चाहिए कम भोजन कम नीन मांगता है और जितनी भीतर निद्रा कम पैदा होती हो उतना ध्यान का जागरण पैदा हो सकता है ध्यान तो जागरण है एक आदमी ध्यान करने बैठता है और जादा भोजन करके बैठ जाता है तो फिर कटनाई होगी लेकिन जादा भोजन से मतलब सिर्फ पेट में जादा चीजें चली जाएं इससे नहीं है क्योंकि हो सकता है एक आदमी ने बहुत साख सबजी खा लिया हो पेट पर तो बजन जादा हो लेकिन भोजन जादा ना हुआ और एक आदमी ने थोड़ी सी मिठाई खाई हो पेट पर तो बजन कम हो लेकिन भोजन जादा हो गया और आम तोर से सादू सन्यासी मिठाई खाते रहे दूद पीते रहे रबड़ी लेते रहे इस बात के बिना ख्याल किये लेकिन उसका कोई उपाय नहीं था उसका कोई साफ ख्याल नहीं था आज हमारे पास उपाय है एक आदमी कितना सोए इस पर निर्भर करेगा कि उसकी ध्यान की गती कैसी हो सकेगी दोनों बातें संबंदित है अगर ध्यान ठीक हो जाए तो नीम ठीक हो जाएगी लेकिन ध्यान को ठीक करना उतना आसान नहीं जितना नीम को ठीक कर लेना आसान है पहले नीम ठीक कर लिजाए तो ध्यान में गती बहुत आसान हो जाएगी अब लोगों के पास नीम भी नहीं है वो रात भर सोय नहीं सुबह ध्यान करने बैठ गए जो आदमे रात भर सोया नहीं वो ध्यान में सिर्फ सोयगा इसलिए मंदिरों में पूजा करते हुए साथो को सुनते हुए लोग अगर सो जाते है तो बहुत हैरानी नहीं मैंने तो सुना हैं कुछ डाक्टर सला देते हैं कि धर्म सबा में चले जाना चाहिए अगर नीम ना आती हो मैंने सुना हैं एक बहुत बड़ा पादरी अपने एक मित्र को बार बार कहता था कि तुम कभी मेरा व्याख्यान सुनने आओ नहीं माना तो एक दिन वो मित्र सुनने गया पादरी अच्छे सच्छा जो बोल सकता था बोला बाहर जब दौनों निकलने लगे तो उसने अपने मित्र से पूछा कि कैसा लगा तो उसने कब बहुत ही ताजगी देने वाला रिफ्रेसिंग पादरी की हर्दे की धड़कन खुशी से बढ़ गई उसने का कौन सी बात तुम्हें इतनी ताजगी देने वालने लगी उसने का कि जब मेरी नींद खोली तो मन बढ़ा ताज़ा था इतना तो मुझे गर भी नहीं आती तब भी इतनी ताजगी नहीं मिलती मैं ज़रूर आया करूँगा तुम्हारा भासन बहुत रिफ्रेशन था क्यों आखिर मंदिर में धर्म कथा में आदमें को नींद आ जाती बात क्या है बोर्डम उप पैदा हो जाय नींद आ जाती कोई चीज भाने लगे नींद आ जाती और नींद की कमी हो तो जल्दे ही कोई चीज भाने लगती है जिनको नीन नहीं आती वो मेरे पास आते हैं वो कहते हैं हमें नीन नहीं आती ध्यान से सैद नीन आ जाए उन्हें पता नहीं ध्यान से नीन जरूर ठीक हो जाए लेकिन नीन का ठीक होना ध्यान में जाने के पहले बहुत जरूरी है अन्न था ध्यान में जाना मुस्किल हो जायागा कठिन हो जायागा कठिन इसलिए हो जायागा कि चित्त को पहली जरूवत नींद किये और जैसे ही विस्राम मिला चित्त सो जायागा और ध्यान में जरूवत है विस्राम में भी जागे हुए होने की relaxed and aware एक तरफ सब विस्राम हो और एक तरफ सब जागा हुआ तब ही कोई ध्यान में प्रिवेश कर सकता है और नींद का नियम यह है कि यहां हम विस्राम हुए बाहर कि भीतर नीद आ गई रिलेक्स हुए कि नीद आ गई तो ध्यान में अक्सर लोग सो जाएंगे अब ये सारी ब्यवस्था आज की जा सकती है नींद ना पी जा सकती है उनके सपने ना पे जा सकते हैं कि कितने सपने आपको आ रहे हैं आपको भी पता नहीं होता कितने सपने आ रहे हैं कैसे सपने आ रहे हैं कली एक साधी का मेरे पास थी ध्यान करना है उसे मैंने उसके सपनों के बावत पूछा उसने का कि सपनों से क्या मतलब आपको मुझे ध्यान करना है मैंने उससे का कि मुझे पूछना बहुत जरूरी क्योंकि सपने ही मुझे बताएंगे कि तुम्हें सच में ध्यान करना है या कुछ और करना है उसने का सपने में तो मुझे सिवाय कामवासना के और हिंसा के हत्या के आग लगा देने के इस तरह की सपने आते हैं तो मैंने का कि वही तुम्हारा चित्ड करना चाहता है अभी द्यान मुश्किल पड़ेगा पहले तो तुम्हारे सपनों को सुद्ध करना पड़ेगा जिस व्यक्ति को स्वयम को सुद्ध करने है वो अगर अपने सपनों को भी सुद्ध न कर पाये तो स्वयम को सुद्ध न कर पायेगा सपने जैसी सादरन चीज भी असुद्ध हो तो स्वयम का सुध्धोना बहुत मुश्किल है जिसके सपने भी अभी सात्विक न हो पाए हो उसका सत्व सात्विक हो जाए ये बहुत मुश्किल है जिसके सपने अभी सांत न हो पाए हो उसकी सत्ता सांत हो जाए ये भी बहुत मुश्किल है लेकिन आज से पहले सपने की जाचने की कोई सुविधा न थी इस ध्यान के इंद्र में सपने के जाचने की पूरी ब्यवस्था करना चाहता हूँ अब तो इन्जाम है जिसे आपका कार्डियोग्राम लिया जाता है वैसे ही आपके रात नीन के सपने का ग्राफ बन जाता है कि आपने कितनी देर सपने देखे किस तरह के सपने देखे वाइलिंड थे, नान वाइलिंड थे, सेक्सूल थे, नहीं थे, सेक्सूल क्या था सपने किस तरहे के थे इसकी काफी जानकारी ग्राफ दे देता है और कितना सपना देखा रात पर क्योंकि ये जान के आप हैरान होंगे कि सपनों के संबन में जितनी जानकारी बढ़ी है उतना ये प्रतित हुआ है कि चित्ते के बीतर भी वेबस है तरंगे जब सपना चलता है तो तरंगे और तरह की होती जब सपना बंध होता है तो और तरह की होती और बड़े आश्चिर की बात है कि गहरी मीन में जो तरंगों की स्थिती होती वही स्थिती ध्यान की तरंगों में भी होती ध्यान में जब कोई व्यक्ति होता है तो उसके मस्तिस्त की तरंगें वैसी ही होती है जैसी तरंगें गहरी निद्रा में होती और जब कोई व्यक्ति सपने में होता है तो तरंगें वैसी ही होती है जैसे जब कोई व्यक्ति चिंता में होता है चिन्ता और स्वक्तनों का जोड़ है, गहरी निदरा और ध्यान का जोड़ है यह सारी विज्यानिक दवस्था इस ध्यान मंदिर में करने का ख्याल है और प्रत्य व्यक्ति को विज्यानिक रूप से सहता पहुँचाई जा सके यह द्रश्टी और मेरे देखे आज मनुस को ध्यान की जितनी जरूवत है उतनी किसी और चीज की जरूवत नहीं है क्योंकि आज मनुस जितना असान्त है उतना मनुस असान्त कभी भी नहीं था